भीगी नहीं थी मेरी आँखे, कभी वक्त की मार से, देख तेरी थोड़ी सी बेरुखी ने इन्हें जी भर के रुला दिया। सेहत के लिए योग और किसी की जरूरत पर सहयोग दोनों से ही जीवन बदलता है। समस्या कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, उसके समाधान की दिशा में पहला कदम उठाना आपके हाथ में होता है। हिम्मत कीजी और कदम उठाइए। स्रस्टी में एक प्रेमी है, जो लाग प्रियत्न करो, खत्म करने का तो बढ़ता ही जाता है। अपने बुरे समय में इस्वर और समय दोनों पर विश्वास रखें, क्योंकि समय कोईले को भी हीरा बना देता है और इस्वर रंक को भी राजा बना देते हैं। उपर वाले की निया की चक्की धीमी जरूर चलती है, लेकिन याद रखना ये पिष्टी बहुत अच्छे से है। कोई रूठे तो उसे जल्दी मना लिया करो ये दोस्त, गुरूर की जंग में अक्सर जुदाई जीत जाया करती है। बहुत मतलबी हैं आज कल के लोग, पहले करीब आते हैं, फिर आदत बनते हैं, और फिर छोड़ कर चले जाते हैं। गलत आदते मुसीवत की जड़ होती है, क्योंकि यह मनुस्थ के जीवन को तबाह कर देती है, इसलिए गलत आदतों से दूर रहना चाहिए। मुस्किल में दिलासा देने वाला कोई पराया भी हो तो भी दिल में जगा बना लेता है, और उस मुस्किल वक्त में साथ छोड़ने वाला अपना भी हो तो भी दिल से उतर जाता है। सराब की बोतर सी है यह इमानदारी, कोई छोड़ता नहीं तो कोई छूता तक नहीं, सबर रखो हर चीज आसान होने से पहले मुस्किल होती है, जीवन में उन सपनों का कोई महत्व नहीं है, जिसको पूरा करने के लिए अपनों से ही छल करना पड़े, सफलताएं सवय ही ख छोड़ना, कठिनायों में मुस्क उदाने का सत्य का पहला स्वागत विरोध से होता है, एक इच्छा मंजिल तक पहुचा देगी, लेकिन अनेक इच्छाएं मंजिल से भटका देगी, उदास ओने के लिए उमर पड़ी है, खुस रहने के लिए जिन्दगी खड़ी है, हर क फलता के सूरज का उदय देखते हैं, केवल दो इंसान सब्द को बड़े ध्यान से पढ़ते हैं, एक ज्ञान साधक और दूसरा परिच्छक, आखे बंद करने से परिशानी दूर नहीं होती, और बिना परिशानी के आख नहीं खुलती, हमारी आखे हमेशा वही लोग खोल जाते हैं, जिन पर हम आखे बंद करके भरुशा करते हैं, पहचान से मिली हुई सेवा बहुत कम समय के लिए ठिकती है, लेकिन सेवा से मिली पहचान उमर भर तक कायम रहती है, सच्चे होने के बावजूद कोई आपको पसंद नहीं करता तो, दुखी मत होना, क्योंकि एक समय ऐसा आएगा, जब उन लोगों को पस्ताना पड़ेगा, इच्छाओं का अंत यानी चिंताओं का अंत, और चिंताओं का अंत यानी खुसियों की शुरुआत, नाम और पहचान भले ही छोटी हो, मगर खुद की होनी चाहिए, सभी का सम्मान करना बहुत अच्छी बात ह पर मातम सम्मान के साथ जीना फुद की पहचान है, इंसान बहुत कमाल का है, पसंद करे तो बुराई नहीं देखता, नफरत करे तो अच्छाई नहीं देखता, जाने कौन सी सुरत पर आदमी को नाज है, जो आकरी सफर के लिए भी औरों का महताज है